आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत कॉमन बीमारी के बारे में, that is macular hole. नमस्कार, मेरा नाम Dr. Shreya Nayak है और मैं एक रेटिना कंसल्टेंट हूँ Acuravision Clinics रूप नेत्रालय मेरठ में। आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत कॉमन बीमारी के बारे में, that is macular hole. बहुत सारे ऐसे मरीज़ आते हैं जो कि बाहर के ऑपरेटेड Cataract सर्जरी या फिर कुछ ऐसी सर्जरी हो रखी होती है, लेकिन फिर भी फुल विजन नहीं आता। ऐसे केसेस में बहुत बार देखा गया है कि पीछे पर्दे में कोई ना कोई तकलीफ़ रहती है और उनमें से एक बहुत कॉमन तकलीफ़ मैक्यूलर होल है। पहली बात, मैक्यूलर होल, होल का मतलब तो आप सब समझते हैं छेद। मैक्यूला क्या पार्ट है? तो बेसिकली जैसे पहले वीडियोस में भी मैंने आपको बताया है कि हमारी आंख एक कैमरे की तरह होती है जिसमें आगे लेंस होता है, पीछे पर्दा होता है। लेंस का काम है पर्दे पर इमेज की रोशनी फोकस करना। फाइनली इमेज पर्दे पर बनती है और अगर पर्दा ठीक नहीं हुआ तो कोई लेंस आपके आंख में इमेज नहीं बना सकती। तो हमारे पर्दे का जो मोस्ट सेंसिटिव पार्ट होता है, जिससे आप इंसान की शक्ल पहचानते हो, जो बारीक अक्षर है वो देखते हो, लिखते पढ़ते हो, उस एरिया को मैक्यूला कहते हैं और उसके भी मोस्ट सेंसिटिव पार्ट को हम फोविया कहते हैं। तो मैक्यूला एरिया जो है, अगर वो ठीक नहीं है किसी भी इंसान में तो उसकी रोशनी कुछ भी करके वापस नहीं आती। तो अब हम बात करेंगे कि मैक्यूलर होल क्या है। तो इसी मैक्यूला के पार्ट में जब बीच के फोविया पे, जो बीच के मोस्ट सेंसिटिव हिस्से पे होल हो जाता है, उसको हम मैक्यूलर होल बोलते हैं। अब इसके कॉजेज़ क्या होते हैं? मोस्टली ये विदाउट एनी कॉज पाया जाता है, मतलब कोई ऐसे स्पेसिफिक डायबिटीज़ या शुगर की वजह से नहीं होता है, ये किसी भी इंसान में हो सकता है। After the age of forty because of because of some age related changes ये बहुत कॉमन होता है। कुछ खिंचावट हो रही होती है पर्दों पर, जो कि एज के साथ साथ हर मरीज में होती ही होती है, उनकी वजह से ये होल बनता है। एक दूसरा कॉज है ट्रॉमेटिक मैक्यूलर होल, मतलब चोट की वजह से जो छेद बन जाता है। अब हम बात करेंगे कि इसमें सिम्टम्स क्या होते हैं। बहुत बार हमारे पास पेशेंट्स आते हैं मैक्यूलर होल के, जो बोलते हैं कि उनको वैसे सब ठीक लग रहा है पर सीधी लाइन तिरछी मिर्ची दिखती है, मतलब टेढ़ी मेढ़ी सी दिखती है, वेवी सी दिखती है। इस इस चीज़ को हम मेटामॉर्फोप्सिया कहते हैं। जो चीज़ स्ट्रेट होनी चाहिए वो स्ट्रेट की जगह टेढ़ी मेढ़ी है। सेकेंड कंप्लेन होता है कि बाकी सब ठीक दिख रहा है बट बीच में कहीं फोकस करें तो काला सा धब्बा है, इसको स्कोटोमा कहा जाता है। ये भी एक सिम्टम है मैक्यूलर होल का। और थर्ड, जब मैक्यूलर होल बहुत ज़्यादा बन जाता है, बड़ा बन जाता है, तब रोशनी भी, मतलब जो हमारी बेस्ट करेक्टेड विजन होती है, जो कि हंड्रेड परसेंट को हम सिक्स सिक्स विजन बोलते हैं ह्यूमन में, वो भी कम हो जाती है। तो ये थे आपके सिम्टम्स मैक्यूलर होल के।
अब हम बात करेंगे कि ये किन पेशेंट्स में ज़्यादा होती हैं। लाइक I said before, इसका कोई कॉज नहीं होता, तो हो तो किसी में भी सकता है, बट ऑफन देखा गया है कि 40 साल के बाद जब हमारे जेल में कुछ चेंजेस हो जाते हैं उसकी वजह से ये मैक्यूलर होल ज़्यादा बनते हैं। तो अगर आप 40 इयर्स ओल्ड से ज़्यादा हैं and you have these kind of symptoms, जैसे टेढ़ा मेढ़ा दिखना, बीच में बीच में आपको एक काला धब्बा दिखना, या फिर जस्ट जनरली आपकी धीरे धीरे करके रोशनी अगर कम हो रही है, तो इसको ये सिम्टम्स हो सकते हैं मैक्यूलर होल के। तो अब ट्रीटमेंट की बात करते हैं। अगर मैक्यूलर होल फुल थिकनेस, अगर पूरा का पूरा होल बन चुका है तो उसका बस ऑपरेशन से ही इलाज है, मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं है। ऑपरेशन विट्रेक्टमी ऑपरेशन होती है, जिसमें हम लैप्रोस्कोपिक सर्जरी के तरह आँख के अंदर जाकर उस होल को बंद करते हैं। अब आइए दिखाते हैं कि हम Vitrectomy Surgery में करते क्या हैं। ये बेसिकली एक ट्रांसप्लांट सर्जरी कहते हैं। हम क्या करते हैं, जो आसपास के लेयर्स होते हैं उनको हम इस होल के अंदर डाल देते हैं, ताकि बाकी की जो रेटिना है जो होल बना रही है वही खुद अपने आप जुड़ जाए। तो इन सर्जरीज में हम पेशेंट्स के आँख के अंदर वो होल को क्लोज करते हैं और एक हवा का बुलबुला डाल देते हैं ताकि वो लेयर्स उसी के अंदर जमी रहे। उसके बाद मरीजों को बोला जाता है कि पाँच से सात दिन उल्टा लेटना है। कई मरीज़ इससे बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होते, तो उल्टे लेटने की जगह थोड़ा बहुत करवट लेकर भी लेट सकते हो। ऑल we want कि जो हमने गैस का बबल अंदर डाला है वो वेल सपोर्टेड रहे। उसके बाद जब गैस का बबल धीरे धीरे करके चला जाता है, डिपेंडिंग कि कौन सा गैस डला है, वो धीरे धीरे करके चला जाता है, उसको वापस निकालने के लिए कोई दूसरी सर्जरी नहीं करनी पड़ती। तो जब गैस चला जाता है तब धीरे धीरे करके आपकी विजन बढ़ती है। अगर मैक्यूलर होल की सर्जरी ठीक टाइम पे कर दी जाए और अर्ली स्टेजेस पे कर दी जाए तो रिजल्ट बहुत अच्छा होता है। अगर लेकिन उसको इग्नोर किया गया है, पुरानी, पुराना मैक्यूलर होल है, होल का साइज़ बहुत बड़ा है, या फिर जेल में कुछ ऐसे चेंजेस हो चुके हैं जिसको वो दर्शाता है कि ये पुराना होल है, इसका मतलब उस सर्जरी के बाद, Vitrectomy Surgery के बाद आपकी रोशनी रुकी ज़रूर रहेगी, बट बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी इसकी कोई गारंटी नहीं होती है। तो इसीलिए मैक्यूलर होल अगर किसी को है उसको जल्द से जल्द अपनी Vitrectomy Surgery करा लेनी चाहिए। अब अगर कई लोग हमसे पूछते हैं कि अगर हम इस मैक्यूलर होल को छोड़ दें तो क्या होगा, तो तीन चीज़ें होती हैं। सबसे पहले मैक्यूलर होल धीरे धीरे करके बड़ा होता रहेगा और आपकी विजन धीरे धीरे करके कम होती रहेगी।
सेकेंड थिंग, जितना हम डिले करेंगे सर्जरी को उतने सर्जरी के रिजल्ट्स पुअर होते हैं। तो अगर आप डे वन पे सर्जरी कराते हो your results will be amazing, लेकिन अगर आप डे सिक्सटी पे सर्जरी कराते हो तो फिर रिजल्ट्स पुअर होंगे। एंड थर्ड थिंग, कई बहुत कम पेशेंट्स में देखा गया है कि मैक्यूलर होल से पर्दे भी उखड़ सकते हैं, बट ये बहुत रेयर केस है, इसलिए ये मैं थर्ड पॉइंट बता रही हूँ। अब चौथी चौथा क्वेश्चन आता है कि इसका कोई भी मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं है। तो अनफॉर्चुनेटली मैक्यूलर होल को क्लोज करने के लिए कोई भी मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं है। कई बार कई डॉक्टर्स कुछ इंजेक्शंस देकर, गैस का बुलबुला डालकर, अगर बबल बहुत छोटा हो तो सिर्फ गैस के बुलबुले से भी कभी-कभार होल बंद हो जाता है, बट ये एक चांस की बात होती है। It is not a full proof treatment always. तो अगर आपको आपको डायग्नोसिस ऑफ मैक्यूलर होल बताया गया है तो please go ahead with your vitrectomy surgeries and अपने डॉक्टर के साथ ज़रूर डिस्कस करिए कि पुअर प्रोग्नोस्टिक मतलब अच्छे रिजल्ट्स आने के क्या चांसेस है और पुअर रिजल्ट्स आने के क्या चांसेस है। कोई भी रेटिना स्पेशलिस्ट आपको कोई परसेंटेज नहीं देगा, बट कुछ फैक्टर्स होते हैं जिसके बारे में हम डिस्कस करके पेशेंट्स को वेल अवेयर करवा सकते हैं कि उसको क्या रिजल्ट्स एक्सपेक्टेड होने चाहिए आफ्टर his vitrectomy surgery. आज अब हम आपको दिखाने वाले हैं एक मैक्यूलर होल सर्जरी की होती कैसे है।
मेरा नाम राजकुमार है और मैंने अपनी आंख को जो दिखाया यहाँ पे, उसके पर्दे में मैकुला में छेद था। डॉक्टर साहब सियाना ने मेरा ऑपरेशन किया है। ऑपरेशन बहुत अच्छी तरह से किया, मैं बहुत खुश हूँ और मुझे जैसे जैसे समझा उसे से काफ़ी मुझे फ़ायदा है। बहुत अच्छा व्यवहार है डॉक्टर रूप के इस हॉस्पिटल का। सभी लोगों का, स्टाफ का, सबका बहुत बहुत धन्यवाद।